हलो फ्रेंज, आज मैं फिर आप से मिलने के लिए बात करने के लिए हाजर हूँ क्या आप जानते हैं, दस चन्वरी डायटेटिक स्टी था अर्थाथ ये वो दिन था जिस दिन हम कुछ खास थीम देते हैं जिसमें हम आहार के बारे में बात करते हैं इस बात का थीम बहुत प्रिय था मिलेंगे क्योंकि उस थीम का मतलब था कि किसी दिन आहार ये शेशगय से संपर्क करें और अपने आहार के बारे में जानकारी में देंगे थीम का नाम था कंसल्ट और डायजिशन, गेट फूलुकेटिट मैं हमेशा से देखती आही हूँ कि अगर अभी कोई डांस की, कोई म्यूजिक की, कोई कुकरी की, कोई वरक्शॉप करेंगे तो आप सब जाएंगे, वहाँ पर एंडॉल करेंगे और नईने चीज़ें सीखेंगे पर अगर मैं चाहूँ कि मैं आपको बुलाओं और आपको ये सिखाऊं कि आपके खाने की आवशक्ता क्या है आपके परिवार की जरूरतें क्या है बहुत कम लोग इस बारे में जानकरी लेना चाहते हैं इसका मुख्य कारण ये भी है कि जगा-ज़दा से आपको रगता है कि आपको जानकरी मिल रही है टीवी के थूँ, अख़वारों से, मैगजीन से, सुनी-सुनाई बातों से और फिर इंटरनेट से परन्तु ये सच नहीं है कि ये सारी बातें जो ने वो सही हैं या नहीं कई बार बहुत सारी गलत बातें भी आपको सुनने को समझने को मिल जाती है और आप उनको वोड़ो करके बहुत नुकसान कर लेते हैं इसलिए कहीं अच्छा होगा कि आप एक आहार विशेशग्य के साथ संपर्ख बनाएं उसके साथ संपर्ख सादें जैसे आप किसी भी अच्छे डॉक्टर के साथ संपर्ख सादें और उससे समझें कि सामान अवस्था में आपकी और आपके परिवार की पोशन आहार की आवशक्ता क्या है और उससे रोज मता के जीवन में कैसे लाना है आप कहेंगे आहार विशेशग्य के उसका कारण यह है कि आहार विशेशग्य की पढ़ाई ही यह होती है कि आपका शरीर किस तब करता है उसको कौनसे पोशकत्तमों की आषर्षकता होती है वो पोशकत्तम किन गोज यो पदार्थों से मिलेंगे उनको किस मात्रा में खाया जाना चाहिए ताकि आपकी पूरी आषर्षकता पूरी हो जाए इसलिए पोशन आहा विशेशक बहुत आप शेकित बगवान ना करें, कल को अगर कोई दिमारी हो दिए, कोई operation होना हो तो भी एक आहाँ देशे शेकित आपको सही जानकारी देखे ऐसा गाइज कर सकते हैं कि आपको गुद्दवाईयां सही प्रकार से इलाज का काम करें, सही प्रकार से आपको ठीक करने में मदद क और अगर किसी प्रकार की कोई operation या किसी और intervention की जबर ने, तो वहां भी आपका शरीर ना करें